Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं राजस्थान का इतिहास और संस्कृति टेंथ क्लास का चैप्टर सिक्स, जिसमें हम लोग पहले चैप्टर को पढ़ चुके हैं। हमने छह चैप्टर जो है वो अच्छे से रीड कर लिए थे, उसके बाद हमने इनकी क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वो चलाई है और जितने भी क्वेश्चन चैप्टर में बन सकते थे हर एक क्वेश्चन जो है वो आपको यहाँ पर मिलेगा। तो क्वेश्चन 41, देखिए ये बुक्स जो हैं ये आपकी ras तक काम आती हैं, चाहे आप ras का दें, patwar का दें, फर्स्ट ग्रेड second grade का दें, आपको ये बुक से गुजरना ही पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि आप लोग अभी से ही इनकी तैयारी कर लें। मेहरानगढ़ दुर्ग कहाँ स्थित है? मेहरानगढ़ दुर्ग कहाँ स्थित है? यह जोधपुर में चिड़िया टूक पहाड़ी पर स्थित है, जो कि लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। जोधपुर में स्थित है चिड़िया टूक पहाड़ी पर और यह लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। मेहरानगढ़ दुर्ग की स्थापना किसने की थी? मेहरानगढ़ दुर्ग की स्थापना किसने की थी? तो चौदह सौ उनसठ ईस्वी में राव जोधा ने की थी। चौदह सौ उनसठ ईस्वी में राव जोधा ने मेहरानगढ़ दुर्ग की स्थापना की थी। कहाँ पर है? जोधपुर में। मेहरानगढ़ दुर्ग को अन्य किस नामों से जाना जाता है? मेहरानगढ़ दुर्ग को अन्य किस नामों से जाना जाता है? तो इसे मयूर ध्वज और गढ़ चिंतामणि के नाम से जाना जाता है। देखिए एक कमेंट आया था एक लड़की का, तो वो ये कह रही थी कि मैम थोड़ा सा डिटेल में बताया करो। देखिए यहाँ पर और आपको क्या डिटेल मिल सकती है, एक पैराग्राफ में अगर छह क्वेश्चन भी निकलते हैं तो वो पूरे के छह के छह मैं यहाँ पर आप लोगों को करवाती हूँ। पूरी डिटेल जो है वह यहाँ पर है। इसके अलावा आपको और क्या डिटेल चाहिए, तो ये चीज जो है वो आप ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नहीं छूटते हैं। यदि आपको ऐसा लगता है यहाँ क्वेश्चन छूटे हैं, इसका मतलब यह है वो क्वेश्चन हम लोग rbse जब हमने सिक्स से टेन तक की कर ली थी तो वहां पर वो आपको क्वेश्चन जो है वो आपने किए भी हैं। ठीक है, तो कुछ भी नहीं छूटा है अभी तक। तो मेहरानगढ़ दुर्ग को हम मयूर ध्वज भी कहते हैं और गढ़ चिंतामणि भी कहते हैं। मेहरानगढ़ के किले में कौन कौन सी तोपें हैं? मेहरानगढ़ के किले में कौन कौन सी तोपें हैं? तो यहाँ पर किलकिला, शंभू बाण, गजनी खान, जमजमा, कड़क, बिजली, नुसरत, गुब्बार, गुड़ घाड़ीद, बिच्छू बाण, मीर बख्श, रहस्य कला और गजक। ठीक है, ये सभी क्या हैं? मेहरानगढ़ के किले के अंदर की तोपें हैं। तो देखिए तोपों जैसे ही इनके नाम भी हैं। चूरू का किला किसने बनवाया? तो मेहरानगढ़ दुर्ग के बारे में हमने देख लिया। जोधपुर में चिड़ियाटूक पहाड़ी पर लाल बलुआ पत्थर से बना हुआ है, राव जोधा ने बनवाया था। इसे हम मयूर ध्वज, गढ़ चिंतामणि के नाम से भी जानते हैं। चूरू का किला किसने बनवाया? यह किला ठाकुर कुशाल सिंह ने बनवाया था सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में ठाकुर कुशाल सिंह ने चूरू का किला बनवाया था।
कौन से किले से अंग्रेजों पर चांदी के गोले छोड़े गए जब गोले बनाने के लिए सीसा समाप्त हो गया था? देखिए, ये क्वेश्चन जो है वो आपको पूछा गया है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जब उस राज्य में क्या खत्म हो गए थे गोले, ठीक है, शीशे के गोले जो है वह समाप्त हो गए थे, तो वहां की जो प्रजा थी उन्होंने चांदी के गोले बनाकर भी छोड़े थे अंग्रेजों के ऊपर। तो वो कौन सा किला है? वो है चूरू का किला। याद रखना, चूरू का किला, ठीक है, जहां पर चांदी के गोले भी छोड़े गए थे। अकबर ने 1570 ईस्वी में गुजरात विजय किया था, सभी जानते हैं। इसकी स्मृति में उन्होंने कौन सा दुर्ग जो है वह बनवाया था? तो दुर्ग जो बनवाया था अपने ही नाम का अकबर का दुर्ग, जो कि अजमेर में बनवाया था। किस दुर्ग को अकबर का दौलत खाना और अकबर की मैगजीन कहते हैं? किस दुर्ग को अकबर का दौलत खाना और अकबर की मैगजीन कहते हैं? तो वह अकबर का दुर्ग ही है जिसे अकबर का दौलत खाना भी कहते हैं और अकबर की मैगजीन भी कहते हैं, ठीक है। कौन सा एकमात्र दुर्ग जो मुस्लिम पद्धति से बनवाया गया? कौन सा एकमात्र दुर्ग, ठीक है, सभी दुर्ग जो है वो कैसे बनवाए गए हैं? हिंदू पद्धति के अनुसार ही बनवाए गए हैं, लेकिन एकमात्र ऐसा दुर्ग अकबर का दुर्ग जो कि मुस्लिम पद्धति से बनवाया गया है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन 50 है, बीकानेर में निर्मित लालगढ़ दुर्ग को अन्य किस नाम से जाना जाता है? बीकानेर में निर्मित लालगढ़ दुर्ग को अन्य किस दुर्ग के नाम से जाना जाता है? तो देखिए लालगढ़ दुर्ग जो है वो तो आपने नहीं सुना होगा, लेकिन आपने जूनागढ़ का किला जो है वो जरूर सुना होगा, ठीक है। तो जूनागढ़ किला किला या फिर लालगढ़ एक ही बात है, ठीक है, जूनागढ़ या लालगढ़ एक ही बात है, तो आप याद रखिएगा बीकानेर में स्थित है। जूनागढ़ दुर्ग की नींव किसने रखी? जूनागढ़ दुर्ग की नींव किसने रखी? इसकी नींव रखने वाले महाराजा राय सिंह, जो कि बीकानेर के शासक थे, पंद्रह सौ नवासी में, ठीक है, नवासी ईस्वी में जूनागढ़ दुर्ग की नींव रखी थी। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 52, किस दुर्ग को आंतरिक दरवाजे के दोनों ओर वीर जयमल और फत्ता की हाथी सवार मूर्तियां स्थापित हैं? तो वो कौन सा दुर्ग है जिसके आंतरिक दरवाजे के दोनों ओर जयमल और फत्ता की हाथी सवार मूर्तियां स्थापित हैं? तो वो जूनागढ़ दुर्ग ही है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 53, जूनागढ़ में आंतरिक द्वार सूरजपोल दरवाजे पर किस शासक की प्रशस्ति उत्कीर्ण है? अभी हमने देखा था कि आंतरिक दरवाजे के दोनों ओर वीर जयमल और फत्ता की हाथी सवार मूर्तियां स्थापित हैं, जबकि आंतरिक द्वार सूरजपोल दरवाजे पर यहाँ पर प्रशस्ति उत्कीर्ण है राजा राय सिंह की, बीकानेर के जो शासक थे, जिन्होंने जूनागढ़ दुर्ग की नींव भी रखी थी पंद्रह सौ नवासी ईस्वी में।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 54, राजस्थान का वेलोर किस दुर्ग को कहा जाता है? राजस्थान का वेलोर किस दुर्ग को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर जो है वो ये रहेगा, चित्तौड़गढ़ में स्थित जलदुर्ग है भैंसरोडगढ़ का किला, इसे राजस्थान का वेलोर भी कहा जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, राजस्थान का वेलोर किसे कहा जाता है? तो भैंसरोडगढ़ का किला जो है जल दुर्ग जिसे कहा जाता है, जो जल दुर्ग है चारों ओर से जल से घिरा हुआ है, चित्तौड़गढ़ में स्थित है, तो इसे राजस्थान का वेलोर कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 55, गागरोन का किला कहाँ स्थित है? गागरोन का किला कहाँ स्थित है? तो यह किला जो है वह स्थित है झालावाड़ में। ठीक है, झालावाड़ में काली सिंध व आहूनी नदी के संगम पर स्थित है। ठीक है, ये आहूनी नहीं, यह है आहू नदी। ठीक है, दोनों मिला दी है इसलिए थोड़ा सा आपको गलत लग रहा होगा। झालावाड़ में काली सिंध और आहू नदी, इसके संगम पर गागरोन का किला स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 56, गागरोन का किला किसने बनवाया था? गागरोन का किला किसने बनवाया था? तो यह किला जो है वह परमार शासकों ने बनवाया था। गागरोन का किला जो है वह किसने बनवाया था? परमार शासकों ने बनवाया था। संत पीपा की छतरी, सूफी संत मिट्ठे साहब की दरगाह और औरंगजेब द्वारा निर्मित बुलंद दरवाजा किस किले में है? देखिए संत पीपा की छतरी, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। संत पीपा की छतरी जो है वह किस किले में है, या सूफी संत मिट्ठे साहब की दरगाह जो है वह किस किले में है? तो आंसर आपका रहने वाला है झालावाड़ के गागरोन के किले में। ठीक है, किसमें? झालावाड़ के गागरोन के किले में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 58, तोपें ढालने का विशाल कारखाना किस दुर्ग में है? तोपें ढालने का विशाल कारखाना किस दुर्ग में है? तो यह आंसर है जयगढ़ दुर्ग, जो कि कहाँ है? आमेर में है। इसीलिए इसे रहस्यमय दुर्ग भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत बड़ी-बड़ी तोपें जो हैं वह रखी गई हैं और बहुत सारी गुप्त और रहस्य चीजें जो है वो यहाँ पर रखी गई हैं और यहाँ बहुत बड़ा विशाल कारखाना है जयगढ़ दुर्ग में। नेक्स्ट, एशिया की सबसे बड़ी तोप जयबाण किस किले में रखी है? एशिया की सबसे बड़ी तोप जो है जयबाण तोप, यह किस किले में रखी है? तो ये रखी है जयगढ़ दुर्ग में। आप याद रखिएगा, क्वेश्चन बनता है कि किस दुर्ग को रहस्यमय दुर्ग भी कहा जाता है, तब आपका आंसर जो रहेगा जयगढ़ दुर्ग। तो आज हम यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट हम लोगों को और भी दुर्ग जो है वो पढ़ने हैं, आप लोग इतना जो है वो याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.